दोस्तो बाश्या यानी शारुखान आज बॉलिवुड इंडर्स्टी के नंबर वन एक्टर माने जाते हैं जो अपनी दंदार फिल्मों से दर्शकों का हूब मर अरंजन करते हैं जिसके वजह से लाखों दर्शक उनके फैंस हैं यही नहीं बलकि इन्हे रोमैंस किंग भी कह जाता है जहां इन्हीं कई एक्टरिस के साथ रोमैंस करते हुए देखा गया है लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि शारुखान अब सिर्फ पुरानी ही एक्टरिस के साथ काम करना पसंद करते हैं जिसके पीछे की वज़ा जानकर आप सभी हैरान रह जाएंगे जी हां तो आखिर ऐसी कौन सी वजा है जिसके चलते शारुखान सिर्फ और सिर्फ पुरानी ही एक्ट्रिस के साथ काम करना पसंद करते हैं बताएंगे आज की हमारी इस वीडियो के जरिये तो जानने के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक और शारुखान के बड़ी फिल्मों के साथ कमबैक करने वाले हैं और एक बार फिर बॉलिवुड में धमाल मचाने वाले हैं जहां इनकी फिल्मों के नाम सुनने को मिले हैं जिसमें पठान, जवान और डंकी जैसी फिल्में शामिल हैं लोग इनके फिल्म के नाम से ही काफी जादा एक्साइ देखना लोगों के लिए बहुत अजीव होता है और इन्हीं सब ट्रोलिंग की वजह से शारुखान को इस बात का हमेशा डर रहता है कि लोग उन्हें भी ऐसे ट्रोल ना करें जिस बात को ध्यान में रखकर ही शारुख खान का मानना है कि वो अपने ही उम्रवाली एक्रिस के साथ काम करें और उनकी जितनी भी फिल्म हो वो अपनी ही उम्रवाली अभिनेतरी के साथ हो ताकि उन्हीं ऐसी ट्रोलिंग का सामना ना करना पड़े और वो मेकर्स से भी यही डिमांड करते हैं कि उनके फिल्मों में उन्हीं की उम्र वाली एक्रिसिस को उनके ऑपोसिट किया जाए चाहे कैसे भी सीन क्यों ना करने हो और यही एक कारण है कि शारुक खान पुरानी एक्रिसिस के साथ काम करना ही पसंद करते हैं तो दोस्तों आप क्या कहना चाहेंगे इस खबर के बारे में जान कर और शारुक खान के इस फैसले से आप कितने सहमत हैं आप अपनी राये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूर इंडस्टी से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले